नमस्कार, मैं स्वाति और आप देख रहे हैं Vindhya Times. Madhya Pradesh में लोकसभा चुनाव से पहले मोहन यादव सरकार ने बड़े स्तर पर प्रशासनिक फेरबदल किया है। मोहन यादव सरकार ने 12 आईएएस अधिकारियों का तबादला कर दिया है। इसके अलावा चौसठ अन्य अफसरों का तबादला किया गया है। मोहन यादव सरकार अधिकारियों के फेरबदल के क्रम में 12 आईएएस अधिकारियों का तबादला कर दिया है। इस हेर फेर के तहत 11 जिलों के कलेक्टर को नए जिलों में तैनाती दी गई है। इस बदलाव के तहत स्वरोचिष सोमवंशी को सीधी का कलेक्टर बनाया गया है। वह वर्तमान में राजभवन में उप सचिव के पद पर सेवाएं दे रहे थे। इसी तरह भास्कर लक्षकार को रतलाम जिला कलेक्टर के पद से हटाकर प्रबंध संचालक राज्य बीज एवं फार्म विकास विभाग में अपर सचिव बनाया गया है। विदिशा कलेक्टर उमा शंकर भार्गव को राज्यपाल का अपर सचिव बनाया गया है। साल 2012 बैच के आईएएस ऑफिसर धर्मेंद्र कुमार जैन को उप सचिव कार्मिक विभाग से उमरिया का कलेक्टर बनाया गया है, जबकि राजेश बाथम को अपर आयुक्त उज्जैन संभाग से हटाकर रतलाम का नया कलेक्टर बनाया गया है। 2013 बैच के मयंक अग्रवाल दमोह के कलेक्टर के पद से हटाकर Madhya Pradesh शासन में उप सचिव बनाया गया है। नीमच की अपर कलेक्टर नेही मीना को झाबुआ का कलेक्टर बनाया गया है और झाबुआ की वर्तमान कलेक्टर तन्वी हुड्डा वित्त निगम में उप सचिव बनाया गया है। बुद्धेश कुमार वैद्य को उमरिया कलेक्टर के पद से विदिशा कलेक्टर बनाया गया है। इसी तरह सुधीर कुमार कोचर, जो कि वर्तमान में मुख्यमंत्री उप सचिव के रूप में अपनी सेवा दे रहे थे, उन्हें दमोह का नया कलेक्टर बनाया गया है। मनोज कुमार सरिया को अपर आयुक्त सह पंजीयक सहकारी संस्था में उप सचिव बनाया गया है।